नमस्कार, आप देख रहे हैं KKR NEWS और आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की। मध्यप्रदेश हाईकोर्ट में आयुष्मान कार्ड योजना को लेकर दायर आवेदन पर आज सरकार की ओर से महाधिवक्ता ने HC चीफ जस्टिस की बेंच में के समक्ष यह जवाब पेश किया कि सरकार के जवाब से प्रदेश की गरीब जनता को बड़ी राहत मिलेगी। वहीं हाईकोर्ट में पेश किए गए अपने जवाब में सरकार ने कहा कि आयुष्मान कार्डधारी कोरोना मरीजों को निजी अस्पताल में किसी भी तरह का अतिरिक्त पैसा नहीं देना है। वहीं आयुष्मान कार्ड योजना के तहत निजी अस्पतालों में भर्ती मरीजों का सारा खर्च सरकार उठाएगी। मरीजों से ना तो दवाइयों का पैसा लिया जाएगा ना टेस्ट का। योजना के तहत अस्पताल में मरीज का पूरा इलाज किया जाएगा। सरकार ने इस जवाब से अब साफ हो गया है कि आयुष्मान कार्ड योजना के तहत गरीब जनता से निजी अस्पताल लूट नहीं कर पाएगी। गौरतलब है कि नागरिक उपभोक्ता मंच एवं रजत भार्गव की ओर से दायर आवेदन को निराकृत करते हुए सरकार को आदेश जारी हुआ है कि जिसके तहत दवाइयों के खर्च पर सरकार को अलग से स्पष्टीकरण जारी करने के निर्देश दिए हैं। इस तरह आयुष्मान कार्ड धारक को इस महामारी के दौर में कोविड इलाज के दौरान अतिरिक्त आर्थिक बोझ का सामना नहीं करना पड़ेगा। फिलहाल आने वाले दिनों में होने वाले सुनवाई में एक विषय बहुत महत्वपूर्ण होगा, जिसमें कोरोना के बाद ब्लैक फंगस महामारी के इलाज पर भी विस्तृत निर्देश सामने आ सकते हैं, क्योंकि ब्लैक फंगस भी पोस्ट कोविड मरीजों में देखे जा रहे हैं। ऐसे में अभी भी कुछ बाकी विसंगतियों के पारदर्शिता आ सकेगी। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
ये देखिए, ये जो कोविड योजना के तहत जो मुख्यमंत्री के, के नाम से एक स्कीम चालू की गई थी, जिसमें ये दिया गया था कि प्रदेश के eighty percent, eighty six percent जो आयुष्मान कार्ड होल्डर हैं उनको उनका फ्री इलाज दिया जाएगा। उसका एक पैकेज की घोषणा की गई थी कि इस पैकेज के तहत प्राइवेट अस्पतालों में भी, चाहे वो ए कैटेगरी के अस्पताल हो, बी कैटेगरी, सी कैटेगरी, किसी भी अस्पताल में वो फ्री इलाज करा सकता है। तो उसमें पैकेज में बाकायदा उन्होंने सभी चीज़ों को विवरण दिया था, किंतु जो मेडिसिन को लेकर पॉइंट था, मेडिसिन पे वो सर्कुलर साइलेंट था, उसमें कहीं ये नहीं दिया गया था कि मेडिसिन दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा। इससे काफ़ी भ्रांतियाँ भी हो रही थी और जो गरीब मरीज थे वो इससे भयग्रस्त भी थे कि अगर वो अस्पताल में भर्ती हो गए और डॉक्टरों ने यदि उनके इंजेक्शनों की पर्ची उनको थमा दी तो वो पैसा कहाँ से लाएंगे। तो इसलिए ये नागरिक उपभोक्ता की मंच की तरफ से याचिका दायर की गई थी, जिसमें सरकार से निर्देश चाहा कि सरकार इसको इंक्लूड करे मेडिसिन को। पिछली सुनवाई के द्वारा माननीय न्यायालय ने एडवोकेट जनरल को निर्देश दिए थे कि सरकार से इस संबंध में जानकारी प्राप्त करें। तो आज सरकार से प्राप्त जानकारी के अनुसार एडवोकेट जनरल साहब अपीयर हुए और उनने सरकार की तरफ से स्टेटमेंट दिया कि कोविड के का जो पैकेज है और जिसका ट्रीटमेंट है उसमें मेडिसिन भी शामिल है। और उनने यह भी स्पष्ट किया कि कोविड के कारण जो भी मरीज वहाँ न्यायालय अस्पताल में भर्ती होता है तो उसको सभी इलाज में जो जो चीज़ें उसमें लगती हैं, इंक्लूडिंग जैसा इसको मील भी है वो भी उसी में शामिल रहेगा और उसको जो मरीज है उसको अलग से कोई भार नहीं लगेगा, वो सब भार सरकारी वहन करेगी और प्राइवेट अस्पताल किसी चीज़ की मांग नहीं करेंगे, कोई भी पैसे की मांग पेशेंटों से नहीं करेंगे। यहाँ तक कि उसकी जो जांच में होती है ईसीजी वगैरह या दूसरी जांचें होती, शुगर की जांच होती है, वो सब उसमें शामिल रहेंगे।
हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।